Asalamualikum viewers, welcome back to my channel. अगर मेरी रेसिपीज़ और मेरा चैनल आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Asalamualikum viewers, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं अपने किचन में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ chicken cheesy pie with frozen paratha. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इसको बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, हाफ़ के जी मैंने चिकन ले लिया था। इसको मैंने वॉश करके इस तरह छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। इस तरह आप छोटे-छोटे पीस कर लें इसके। हाफ़ कप मिल्क ले लेंगे, टू टेबलस्पून मैदा लेंगे, वन फोर्थ कप हम इसके अंदर स्वीट बेबी कॉर्न्स लेंगे। ये ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं। स्मॉल साइज़ की कैरेट ले ली थी, इसको आप क्यूब्स में काट लें छोटे। एक कैप्सिकम मीडियम ली थी, इसको भी क्यूब्स में काट लें। वन मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, इसको चॉप कर लें। वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे और तीन मैंने हरी मिर्चें ली थी, इसका भी आप पेस्ट बना लें। वन टेबलस्पून सोया सॉस लेंगे, वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्चें, one tea half teaspoon paprika powder, one teaspoon कुटी हुई लाल मिर्चें, वन टीस्पून चिकन पाउडर लेंगे, आप चिकन क्यूब भी डाल सकते हैं, और वन टीस्पून हम चिकन टिक्का मसाला लेंगे। अब पहले एक पैन ले लें, इसको आप हल्का सा गर्म कर लें। ऑयल मैंने टू टेबलस्पून इसके अंदर डाला है। इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्चों का पेस्ट शामिल कर देंगे। इसको हल्का सा आप सौते कर लें। इसके अंदर अब मैं प्याज शामिल कर दूंगी। इसको भी हल्का सा आपने फ्राई करना है जब तक ये नम ना हो जाए। अब इसके अंदर हम चिकन शामिल कर देंगे और इसके कलर चेंज होने तक हम इसको पका लेंगे। अब इसके अंदर आप सारे मसाले शामिल कर दें। इसको भी आप मिक्स कर लें इसके अंदर इस तरह। अब आप इसको मिक्स कर लें और इसके अंदर मैं अब सोया सॉस भी शामिल कर दूंगी। इसको हल्का सा फ्राई कर लें। अब इसके अंदर मैं एक से दो टेबलस्पून पानी शामिल करके ढककर पका लूँगी। दो से तीन मिनट मैंने इसको ढककर पका लिया था ताकि हमारी चिकन सॉफ्ट हो जाए। इस तरह दो से तीन तीन मिनट रखने से आपकी चिकन सॉफ्ट भी हो जाती है।
और इसका थोड़ा सा जो कच्चा स्पन स्मेल सी होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। आप इस तरह मिक्स कर लें। अब आंच को तेज़ कर दें। अब इसके अंदर हम वेजिटेबल्स शामिल करेंगे जो मैंने लिए हैं। इसके अंदर अब आप गाजर डाल दें।
अब इसके अंदर शिमला मिर्च भी डाल दें।
और स्वीट कॉर्न्स जो मैंने लिए थे ये भी डाल दें इसके अंदर।
हल्का सा मिक्स कर लें।
अब इसके अंदर मैंने जो मैदा लिया है ये शामिल कर दूंगी और इसको इसके अंदर हल्का सा भून लूँगी। इस तरह आपने सारों के साथ इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह। अब इसके अंदर हम दूध शामिल करेंगे। इस तरह आप दूध शामिल कर लें और इसको हम पका लेंगे इसके थिक हो जाने तक। जब ये इस तरह गाढ़ा गाढ़ा हो जाए, इस तरह आप अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे ताकि हमारा दूध और जो मैदा है ये अच्छी तरह अब्जॉर्ब हो जाए इसके अंदर। ये इस तरह गाढ़ा गाढ़ा पेस्ट हो जाएगा। अब आप इसको चूल्हा बंद करके इसको ठंडा कर लें। ये ठंडा होने के बाद और ज़रा थिक हो जाता है। अब मैंने दो पैकेट प्लेन फ्रोज़न पराठे के लिए हैं जो सिक्स पीस वाले होते हैं। ईच आपके सिक्स पीस वाला होगा। अब इसको में से आपने चार पराठों को फ्राई कर लेना है। घी लगाकर आप इसको फ्राई कर लें। अब मैं एक पैन लूँगी। इसको हल्का सा आपने ग्रीस कर लेना है ऑयल से। अब इसके अंदर मैंने जो बिना फ्राई किया हुआ एक हम फ्रोज़न पराठा लेंगे, इसको रखेंगे। अब इसके अंदर मैं filling डालूंगी। अब इसको filling को आप फैला लें इसके अंदर इस तरह करके। अब इसके अंदर मैंने थोड़ी सी mozzarella cheese डाली है। अब जो मैंने ये तला हुआ जो पराठा था ये एक लेयर इसके ऊपर रखेंगे। इस तरह आप इसके ऊपर रख दें और थोड़ा प्रेस कर लें। अब इसके ऊपर मैं फिर filling डालूंगी। मैं आपको आज लेयर वाली chicken pie तैयार करना सिखा रही हूँ। इस तरह आप इसको फैला लें। अब इसके ऊपर हम ये mozzarella cheese दोबारा डालेंगे इस तरह करके। अब आप फ्रोज़न पराठा एक और लेंगे और इसको इस तरह इसके ऊपर रख देंगे। अब हाथ की मदद से इसको प्रेस कर लें और फिर कांटे की मदद से इसको अच्छी तरह बंद कर दें। इस तरह आपने सारी तरफ से बंद कर देना है। बीच में आप इस तरह करके कट लगा लें।
अब इसके ऊपर एग से ब्रश कर लें, थोड़ी सी mozzarella cheese डालेंगे और इसके ऊपर कलौंजी या काले तिल छिड़क दें। इस तरह आपके चार चिकन पाए तैयार हो जाएंगे बारह फ्रोज़न पराठों से। अब मैं इसको ओवन में रख दूंगी, प्री हीटेड ओवन में।
200 सेंटीग्रेड पर 20 मिनट्स के लिए बेक कर लेंगे।
तो व्यूअर्स, ये थे आज की मेरी रेसिपी, मज़ेदार सी crispy cheesy chicken pie की रेसिपी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये बहुत ही मज़े की लगेगी। आप इसको ज़रूर ट्राई करेगा। ये बच्चे बड़ों सबको पसंद आते हैं। इसको ketchup के साथ आप सर्व करें। तो मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखें, ये कितने ही crispy होता है। आप ये देखें, ये अंदर से जूसी चीज़ी बहुत ही मज़े का बनता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी और मेरा चैनल आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और आप मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दिया करें कमेंट्स की सूरत में। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी। ओके व्यूअर्स, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।